हेलो दोस्तों, एपी वर्मा एजुकेशन नॉलेज में आप सबका फिर से एक बार स्वागत एवं अभिनंदन है। आप सब इस चैनल में बने हुए हैं, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट भी करते रहते हैं कि सर मेरा नाम लीजिए, मेरा नाम लीजिए, ठीक है। तो उन सभी का नाम जो है यहाँ पे लिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे उन सभी बच्चों के लिए बहुत बड़ी शुभकामनाएँ और जो है हार्दिक बधाई है कि इस ठंडी के मौसम में वो जो है अपने घर पर ही रहकर पूरी तैयारी और कोशिश कर रहे हैं। लगातार इस तैयारी के साथ साथ एक दिन उन्हें सफलता जरूर मिलेगी, जिसमें वो जो है हंड्रेड परसेंट जो है श्योर रहेगा कि वो जो है सफल रहेंगे। science का वो बेजोड़ जो है नोट्स तैयार कर रहे होंगे और उनकी तुलना में कोई भी आगे बढ़ने वाला नहीं है। तो बच्चों, चैनल को आप जिस तरह से शेयर कर रहे हैं उस तरह से शेयर करते रहे और जो भी हमारे संबंधी और जो है साथीगण लोग हैं वो भी शेयर करते रहे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ लोगों का नाम लिया जा रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो है हमारे सचिन कैफ, जो है दीपक गुप्ता, दीपक विश्वकर्मा, ठीक है, और यादव जी, ठीक है, जो भी चैनल पे जो है कमेंट करते रहे हैं, ठीक है, उन सभी को एक बार फिर से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। तो दोस्तों, हम कक्षा दस के topic से अभी चल रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, बारह का नहीं शुरू किए हैं, ठीक है। तो दस का अभी science का जो है topic चल रहा है। science में पहली जो है chapter कंप्लीट हो चुका है। ये दूसरा chapter है जो जिसे हम कहते हैं अम्ल क्षारीय एवं लवण। अम्ल और क्षारीय एवं लवण में ये तीसरी लेक्चर हमारी है, जिसमें हम जो है आपको क्षार के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो क्षारक क्या होते हैं या क्षार क्या होते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन रहता है सर कि क्षारक या क्षार में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जान जाएंगे क्षारक और क्षार में अंतर क्या होते हैं, उनके भौतिक गुण क्या होते हैं और कैसे उन्हें हम पहचान सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि क्षारक या क्षार क्या होते हैं। तो सभी लोग अपना कॉपी पेन लेकर बैठें और काम अपना करते रहें। तो यहाँ पर बेस या जिसे हम जो है क्षारक बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्षारक बोलते हैं। तो बेस या क्षारक क्या होता है दोस्तों, तो जो स्वाद में तीखे होते हैं या कड़वे होते हैं, जो स्वाद में तीखे होते हैं या कड़वे होते हैं उसे हम जो है बेस या क्षारक कहते हैं। तो यहाँ पर हम देखें, देखते हैं जो स्वाद में कैसे होते हैं, तीखे या तीक्ष्ण या कड़वे होते हैं या कड़वे होते हैं उन्हें हम क्षारक बोलते हैं। जो स्वाद में तीखे या कड़वे होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, क्षारक बोलते हैं, ठीक है। क्षार क्या होते हैं यहीं पे हम देख लेते हैं, बात सीख लेते हैं। क्षार क्या होते हैं, तो क्षार और क्षारक में थोड़ा सा अंतर है। ये क्षार जो होते हैं क्षारक के ही रूप होते हैं, लेकिन सभी जो क्षारक होते हैं वो जल में घुलते नहीं हैं। लेकिन जितने भी क्षारक, ये जो क्षारक है, जितने भी क्षारक जल में घुल जाएंगे, कहाँ घुल जाएंगे, जल में, ठीक है। जल में जितने भी क्षारक जो है सोल्यूबल हो जाएंगे या घुल जाएंगे, ठीक है, वाटर में जितने भी क्षारक घुल जाएंगे, कौन घुल जाएगा, क्षारक, यहाँ पर जितने भी क्षारक जो है जल में घुल जाएंगे वो सभी हमारे क्षार कहलाएंगे। यहाँ नोट वाली पॉइंट है कि इसे हम जानेंगे क्षार क्या होते हैं। तो यहाँ क्षार बताया जा रहा है कि क्षार जितने भी क्षारक होते हैं, क्षारक ये है, हम बहुत सारे क्षारक बहुत कई प्रकार के होते हैं, सबको हम लेकर अपने पास रखेंगे और उसे बारी बारी से हम जो है जल में घोलेंगे एक एक चम्मच, ठीक है। तो जल में जब वे सभी क्षारक जो है घुल जाएंगे, जल में वे सभी क्षारक जब घुल जाएंगे तो जो जो घुले रहेंगे वो सब क्षार कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? क्षार कहलाएंगे, ठीक है। क्या कहलाएंगे? क्षार कहलाएंगे। और उसमें से जो नहीं घुलेगा, ठीक है, वो हमारा क्षारक तो ऑलरेडी पहले से ही है। तो यहाँ से एक बात पता लगती है, जैसे हम यहाँ पे एक एग्जांपल देख लेते हैं, ये हमारा एक कंपोनेंट है, ये है, ये है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा वाटर रखा गया है, ये मान लो सभी में हमारे जो है पानी है, ठीक है। एक कंपोनेंट को हम इसमें डालें, दूसरे वाले को इसमें और तीसरे वाले को इसमें लाकर हम डाल दिए, ठीक है। सभी कंपोनेंट को हम डालें तो इसे मिलाएं, ये सब अभी हमारे क्षारक हैं, ये सब अभी हमारे क्या हैं, क्षारक हैं। तो पता लगा इस वाले में जो है जो हम डालें वो पूरे तरह से क्या हो गया, घुल गया, ठीक है। और इस वाले में अघुलनशील रहा, घुला नहीं, इस वाले में अघुलनशील रहा, मतलब वो घुला नहीं, जो भी हम क्षारक उसमें डालें वो घुला नहीं। इस वाले में जो था वो भी मान लो घुल गया, ठीक है। तो ये जो दो घुल गए इसमें, ठीक है, ये हमारे क्षार कहलाएंगे। ये क्या कहलाएंगे? क्षार कहलाएंगे। ये जो नहीं घुला है ये तो क्षारक ही है। तो यहाँ पे एक चीज और पता लगता है कि सभी क्षार, मतलब ये दोनों क्षार, ये क्या होते हैं? क्षारक होते हैं, लेकिन सभी क्षारक क्षार नहीं होते हैं, ठीक है। यहां से एक बात पता लगा कि मतलब जो घुल रहा है वो क्षार नहीं है, ठीक है, लेकिन जितने भी घुल रहे हैं वो सब क्षारक के ही एक जो है का है रूप है। तो यहां से एक बात यहां से क्लियर कर लेना है कि हमारे क्षार क्या होते हैं और क्षारक क्या होते हैं। क्लियर? जितने लोग का क्लियर होगा वो सब जो है थंबनेल करके भेजेंगे और अब की बार उन सब का नाम जो है एक लिस्ट बना के लिया जाएगा, ठीक है। और जितने इतने सहयोगी गण हैं उन सभी का भी नाम इसमें जो है अच्छी तरह से लिया जाएगा, एक एक करके नाम लिया जाएगा जिससे वो लोग अच्छे से काम कर सकें। तो यहाँ से हम देखते हैं कि बेस क्या होते हैं, जो तीखे या कड़वे होते हैं, ठीक है, जो तीखे या कड़वे होते हैं वो बेस कहलाते हैं, ठीक है, या क्षारक कहलाते हैं। और क्षार क्या होते हैं, जितने भी क्षारक जल में घुल जाएंगे वो हमारे क्या कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं, ठीक। अब हमारे देखा जाएगा कि क्षारक कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो क्षारक हमारे दो टाइप के होते हैं, एक प्रबल क्षारक और एक जो होते हैं दुर्बल क्षारक होते हैं। तो इतना एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर उसके बाद हम जो इसे मिटाते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से सब लोग, कोई भी बिना कॉपी पेन के काम नहीं करेगा, स्क्रीनशॉट सब लेते रहेंगे, ठीक है। आपका थोड़ा सा ही समय लेंगे, सारा चीज हम क्लियर करते रहेंगे।
आई होप स्क्रीनशॉट हो गया होगा सबका, ठीक है। अब हम जो है इसे क्या करते हैं, क्लियर कर देते हैं, साफ कर देते हैं, और हम जो है प्रबल क्षार और दुर्बल क्षार के बारे में सीखते हैं कि हमारे प्रबल क्षार क्या होते हैं और दुर्बल क्षार क्या होते हैं। चलिए यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे प्रबल क्षार क्या होते हैं, दुर्बल क्षार क्या होते हैं। प्रबल क्षारक, दुर्बल क्षारक। तो दोस्तों यूपी बोर्ड वाले के लिए बड़े मेहनत से आप सबके लिए hindi वाले शब्द को पढ़ा गया, उसे प्रैक्टिस की गई, तब आपको टोटल hindi में दिया जा रहा। मैं भी पहले पढ़ाना शुरू किया था तो hindi में मैं बहुत कम और इंग्लिश ज़्यादा पढ़ाता था। कई सालों के अभ्यास के पश्चात hindi और इंग्लिश का आपको जो है बाई लैंग्वेज जो है भाषा दी जा रही है। तो बाई लैंग्वेज जो ये भाषा दी जा रही है, आप प्लीज़ शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कराइए, जिससे और अच्छी वीडियो हम आपको बनाने में मदद करें, क्वालिटी और अच्छा हो जाए। आप जितना ही शेयर करेंगे भविष्य में हो सकता है आपके लिए डिजिटल बोर्ड की भी व्यवस्था कर दी जाए। तो दोस्तों पीछे आप बिल्कुल भी ना हटिए और आपके साथ ही है जितने भी कंपटीशन एग्जाम भी रहेंगे science से रिलेटेड, उन सभी के वीडियो भी दिए जाएंगे। अभी यूपी बोर्ड के हाई स्कूल का दिया जा रहा है या बिहार बोर्ड के हों, किसी भी माध्यम के हों, hindi मीडियम के हैं, तो वह अगर उनका ये chapter है तो उनके लिए ये जो है बहुत हेल्पफुल है, ठीक है। तो यहाँ से हम यहाँ देखते हैं कि प्रबल क्षारक हमारे क्या होते हैं, तो इसे इंग्लिश में बोलते हैं strong base, strong base, और इसे बोलते हैं weak base, weak base, strong base और वीक बेस, ठीक है। strong base क्या होते हैं, तो वे बेस या वे क्षारक जो जल में पूर्णतः घुल जाएंगे, जो जल में पूर्णतः घुल जाएंगे, आयनित हो जाएंगे और आयनित होने के पश्चात OH आयन पूर्ण रूप से देंगे। कौन सा आयन देंगे? OH आयन पूर्ण रूप से देंगे। कौन सा आयन देंगे? OH आयन पूर्ण रूप से देंगे। वो हमारे जो है प्रबल क्षारक कहलाएंगे। कौन क्षारक कहलाएंगे? प्रबल क्षारक कहलाएंगे। एक बार फिर से प्रबल बेस में वे क्षारक जो जल में पूर्णतः घुल जाएंगे और OH आयन देंगे। कौन सा आयन देंगे? OH माइनस आयन देंगे, उन्हें हम जो है प्रबल क्षारक बोलते हैं। दुर्बल क्षारक क्या होते हैं? ये जल में पूर्णतः घुलते नहीं हैं, ये जल में पूर्णतः घुलते नहीं हैं, पूर्णतः घुलते नहीं हैं, घुलते नहीं हैं। तो ये जल में जब पूर्णतः नहीं घुलते हैं तो इन्हें दुर्बल क्षारक कहते हैं। इनके एग्जाम्पल भी हैं। तो ध्यान से यहाँ पे प्रबल क्षारक वे क्षारक होते हैं जो जल में पूर्णतः घुल जाते हैं, OH माइनस आयन देते हैं, ठीक है, उन्हें हम जो है प्रबल क्षारक कहते हैं। दुर्बल क्षारक क्या होते हैं? जो जल में पूर्णतः घुलते नहीं हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? दुर्बल क्षारक कहते हैं। यहाँ एग्जाम्पल भी होगा कुछ प्रबल क्षारक के हमारे, जैसे हमारा यहाँ पे N A O H, K O H ठीक है, ये सब हमारे जो है प्रबल क्षारक के एग्जाम्पल हैं, ठीक। दुर्बल क्षारक को देख लो, ठीक है, दुर्बल क्षारक क्या होते हैं, जो जल में पूर्णतः घुलते नहीं है वो हमारे क्या कहलाते हैं, दुर्बल क्षारक कहलाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल इसका भी नोट कर लो फटाफट से, तो इसका एग्जाम्पल आपका हो जाएगा दुर्बल क्षारक के N A H four K O H, आपका इसका एग्जाम्पल हो जाएगा N A H, N A H four N, रुक जाओ यहाँ पे गलत हो रहा है, मिनट देख लिया जाए, ठीक, यहाँ पे इसका हो जाएगा N H four K O S, ठीक है, एन ए सोडियम हो जाता, वो गलत हो रहा था, तो यहाँ हम देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल हो जाएगा N H four K O H हो जाएगा। ये दुर्बल क्षारक के एग्जाम्पल है, ये जल में पूर्णतः घुलते नहीं है, तो ये जल में पूर्णतः घुलते नहीं है तो ये हमारे जो है दुर्बल क्षारक कहलाते हैं। तो वह क्षारक जो जल में पूर्णतः वियोजित नहीं होते हैं दुर्बल क्षारक कहलाते हैं। और सारे भी इसके एग्जाम्पल हैं, और इसका एग्जाम्पल देख लिया जाए, ठीक है, इसका और एग्जाम्पल है यहाँ पे ए एल ओ एच का होल थराई, ये भी हमारे दुर्बल क्षारक के ही एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो यहाँ से पता चला कि हमारे प्रबल क्षारक क्या होते हैं, वह क्षारक जो जल में पूर्णतः आयनित हो जाते हैं, ओ एच माइनस आयन देते हैं, वो प्रबल क्षारक कहलाते हैं। दुर्बल क्षारक क्या होते हैं, जो जल में पूर्णतः आयनित नहीं होते, मतलब घुलते नहीं हैं, वो हमारे दुर्बल क्षारक कहलाते हैं। प्रबल क्षारक के एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दो दे दिया गया है, के ओ एच, अरे N A O H, K O H, ठीक है। और यहाँ पे दो एग्जाम्पल इसका भी दे दिया गया है, कभी कभी पूछ लिया जाता है दुर्बल क्षारक या प्रबल क्षारक के एग्जाम्पल दीजिए, तो यहाँ पे दिया गया है N A N H four O H और यहाँ पे अगला एग्जाम्पल है ए एल ओ एच के होल थ्राई, ठीक है। यहाँ पे ये दो एग्जाम्पल दिए गए। अब हम कुछ जो है ये अम्ल क्षार के लवण, जैसे हमारा अम्ल खत्म हो गया था, ठीक है, अब हम क्षार के भी कुछ देख लेते हैं भौतिक गुण, ये कौन कौन से भौतिक गुण इनके होते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आप अपने कॉपी में नोट करिए और दो मिनट लगेगा, हम भौतिक गुण भी इसका सीख लेते हैं। फिर अगले नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि अम्ल के रासायनिक गुण कौन-कौन से हैं और उनका यूजेस कहाँ होता है, और फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर सीखेंगे कि क्षार के कौन-कौन से रासायनिक गुण होते हैं और उनका यूजेस कहाँ होता है, मतलब उनका उपयोग कहाँ पे होता है। फिर आगे की तरफ हम चलेंगे, लिटमस पेपर पढ़ेंगे और उनके आगे जो है हम रासायनिक गुण लवण बनाना सीखेंगे कि लवण बनाने में कौन-कौन से तरीके से लवण को बनाया जाता है, बेकिंग सोडा क्या होते हैं, हमारे धावन सोडा क्या होते हैं और सारे कैसे कैसे बनाए जाते हैं, उनकी अपक्रिया और रासायनिक गुण, सारा चीज हम एक एक वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। छोटा छोटा ही है, और आप देखते रहिए। फटाफट से यहाँ पे इतना काम करिए, कोई भी बच्चा बिना लिखे जाएगा नहीं, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक। यूपी बोर्ड की पावर दिखा दो, आप हिंदी मीडियम के हो, किसी से कम नहीं रहना है आपको, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं इसमें, ठीक है। चलो हम फटाफट से इसे साफ कर देते हैं। इसका हम physical properties देख लेते हैं, इसके भौतिक गुण कौन-कौन से हैं, ठीक है। क्षारक के हमारे भौतिक गुण गुण कौन से हैं।
तो यहाँ पे इसका physical properties, भौतिक गुण, physical physical properties, भौतिक गुण, भौतिक गुण, ठीक है, इसका हम भौतिक गुण सीखेंगे। तो क्षारक के हमारे भौतिक गुण क्या होते हैं, सबसे नंबर पहला इसका हम लिखेंगे, ये स्वाद में जो है कैसे होते हैं, तीक्ष्ण होते हैं। कैसे होते हैं, तीक्ष्ण होते हैं या कड़वे होते हैं, या कड़वे होते हैं, या कड़वे होते हैं। कैसे होते हैं, तीक्ष्ण होते हैं या तो कड़वे होते हैं। नंबर दूसरा पॉइंट इसमें हम देखेंगे इसके भौतिक गुण में, ये जल में घोलने पर, कहाँ पर, जल में घोलने पर, जल में घोलने पर ओ एच माइनस आयन देते हैं। जल में घोलने पर ओ एच माइनस आयन देते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, कई सारे एग्जामों में भी पूछा जाता है, polytechnic में पूछा जाता है, ठीक है, छोटे-छोटे एग्जाम या जो है कंपटीशन एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, ठीक है, कि स्वा जो है क्षारक जो है हमारे लिटमस पेपर्स को किस कलर का करते हैं। तो हम आपको अम्ल वाले वीडियो में बता चुके हैं, एक फार्मूला याद कराए थे आपको, अनिल। क्या याद कराए थे, अनिल। आ से अम्ल, ना से नीला, ला से लाल। इसमें बताए थे ये अम्ल वाला था कि अम्ल में नीला लिटमस पेपर कैसे हो जाता है, लाल हो जाता है। कैसे हो जाता है, लाल हो जाता है। जस्ट इसी का अपोजिट, जस्ट इसी का अपोजिट मतलब इसी का उल्टा, इसमें नीला लाल हो जा रहा था तो इसमें लिटमस पेपर हमारा कैसे हो जाएगा, लाल वाला कैसा हो जाएगा, नीला हो जाएगा। तो इसमें लिटमस पेपर जो होता है, लिटमस पेपर जो होते हैं हमारे, वो कैसे हो जाएंगे, लाल लिटमस पेपर, लाल रंग का लिख दे रहे हैं हम यहाँ, लाल रंग का नीला हो जाता है। कैसे हो जाता है, नीला हो जाता है। कैसा हो जाता है, नीला हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ लिटमस पेपर कैसा हो जाता है, लिटमस पेपर जो है लाल रंग का जो होता है वो कैसे हो जाता है, नीला हो जाता है। एकदम बढ़िया से आया, ठीक है। अगला, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, लेकिन ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एकदम जान लो बजरबाड़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसे तैयार कर लेना है, और जो नहीं तैयार कर रहा है उसके घर रोबोट भेजने वाले हैं, हम बनवा रहे हैं रोबोट लोहे वाली, ठीक है, और भेज देंगे, उसे सर पे जाके ढपली मारेगा, ठीक है। और जिसका सर कमजोर रहेगा उसका सर क्या हो जाएगा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्या हो जाएगा, ठीक है। ये भी अम्ल की तरह संक्षारक होते हैं, अम्ल की तरह का होते हैं, संक्षारक होते हैं। मतलब ये भी धीरे धीरे पदार्थ को जो है क्या करते हैं, खत्म करते हैं। तो आप लास्ट तक वीडियो में बने रहे, इसके लिए धन्यवाद, ठीक है। और कमेंट करते रहिए, आपका नाम वीडियो में लिया जाएगा, जिससे आप जो है हमारे साथ जुड़े हैं, इस कम्युनिटी के साथ जुड़े हैं, एक फैमिली के साथ जुड़े हैं और जो है एक यूपी बोर्ड के hindi मीडियम के बच्चों का जो है एक ग्रुप बन रहा है, एक तहलका ग्रुप ये बनेगा एक समय में आने वाला, ठीक है, जिससे आप जो है पूरे हिंदुस्तान में एक जो है वर्चस्व कायम करेंगे कि hindi जो है मातृभाषा है और ये जो है पीछे होने वाला नहीं है। कोई सी भी का बोर्ड या किसी आईएससी बोर्ड का बच्चा आपको जो है पीछे करने वाला नहीं रहेगा। तो hindi मीडियम के बच्चों गांठ बांध लो, आपसे तेज कोई होने वाला नहीं है जब तक हम आपके साथ हैं और आपके साथ ना रहेंगे तब भी हमारा आशीर्वाद आपके सबके साथ रहेगा और सहयोग भी पूरा रहेगा। धन्यवाद।